Hello everyone, this is Aditi and आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे Jerome Bruner theory of cognitive development. ठीक है, दैट इज संज्ञानात्मक विकास के Jerome Bruner के सिद्धांत। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Jerome Bruner कहाँ के रहने वाले हैं? वह अमेरिका के रहने वाले हैं और वह क्या है? वह एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट है। ठीक है, उन्होंने क्या दिया? उन्होंने एक सिद्धांत दिया, उन्होंने एक थ्योरी दी। कौन सी थ्योरी दी? कॉग्निटिव लर्निंग थ्योरी। ठीक है, दैट इज संज्ञानात्मक शिक्षण सिद्धांत। अब ये क्या कहता है? ये कहता है कि बच्चा अपनी मेंटल एबिलिटीज़ के थ्रू सीखता है। ठीक है, he was a cognitive constructivist. ठीक है, वह कैसे रचनावादी हैं? वह संज्ञान रचनावादी हैं। ठीक है, he was known for coining the term scaffolding. ठीक है, दैट इज, uh, इन्होंने सबसे पहले scaffolding टर्म का इस्तेमाल किया है। ठीक है, तो क्वेश्चन आ सकता है कि सबसे पहले scaffolding टर्म का इस्तेमाल किसने किया? तो आप लोग क्या बताओगे कि सबसे पहले scaffolding टर्म का इस्तेमाल Jerome Bruner ने किया। ठीक है, वाइगोत्स्की ने नहीं। ठीक है, वाइगोत्स्की ने क्या बताया था कि scaffolding होती क्या है, कैसे पहुंचा जा सकता है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या है, ये सब वाइगोत्स्की ने बताया। लेकिन सबसे पहले scaffolding टर्म का इस्तेमाल किसने किया? Jerome Bruner ने। ठीक है, Jerome Bruner identified three stages of cognitive development. ठीक है, दैट इज Jerome Bruner ने थ्री स्टेजेस दी हैं। Jerome Bruner ने क्या कहा कि इन तीन स्टेजेस के माध्यम से हमारा संज्ञानात्मक विकास होता है, हमारा Cognitive Development होता है। तीन स्टेजेस कौन सी हैं? Enactive, iconic and symbolic representation. पहली स्टेज Enactive stage, जो कि बर्थ से तीन साल तक के लिए होती है और ये पूरी तरह एक्शन बेस्ड होती है, दैट इज पूरी तरह क्रिया पर आधारित होती है। फॉर एग्जाम्पल, मानो कि कोई बच्चा है और वो अपना, अ, एक टॉय है वो शेक कर रहा है, ठीक है, और जैसे ही वो शेक कर रहा है उसको एक आवाज़ सुनाई दे रही है, एक नॉइज़ सुनाई दे रही है। तब अब उस बेबी के अंदर क्या आ जाएगा, उस बेबी के माइंड में क्या आ जाएगा कि जैसे ही वो अपना टॉय शेक करेगा वैसे ही उसको एक प्लेजरेबल साउंड सुनाई देगी। अब मान लो कि फ्यूचर में बेबी ने अपना हैंड शेक किया तो वो क्या एक्सपेक्ट करेगा कि उसका हैंड भी एक आवाज़ दे। ठीक है, यहाँ पे जो, अ, बच्चा है उसके अंदर इंटरनल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, वो नहीं समझ पा रहा है कि साउंड तभी आएगी जब बच्चा उस टॉय को शेक करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे बच्चा, अ, पूरी तरह किस पे आधारित है, वह अपने एक्शंस पे आधारित है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेज कौन सी है? नेक्स्ट स्टेज है Iconic stage, that is दृश्य प्रतिमा निरूपण, जो कि थ्री टू एट ईयर्स तक के बच्चों के लिए होता है और ये पूरी तरह कैसी होती है, इमेज बेस्ड। ठीक है, दैट इज, uh, ब्रूनर यहाँ पे क्या कहते हैं कि जैसी चीज़ आपने बच्चे को दिखा दी, बच्चा अब सिर्फ उसी के बारे में वैसे ही सोचेगा। ठीक है, दैट इज, uh, जब तक बच्चे के सामने वो चीज़ नहीं दिखेगी तब तक बच्चा नहीं सीख सकता। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमने एक, uh, बच्चे को पेड़ दिखाया और उसके बाद उसने उस पेड़ की इमेज बना ली। ठीक है, अब थर्ड स्टेज है symbolic stage, that is सांकेतिक निरूपण, ठीक है, जो कि आठ साल से ऊपर के बच्चों के लिए होती है। अब ये कैसी स्टेज होती है? ये सिंबॉलिक लैंग्वेज स्टेज होती है, that is ये भाषा आधारित होती है, सिंबल्स के बेसिस पर होती है, that is भाषा आधारित सांकेतिक, ठीक है। सिर्फ बच्चे को वो वर्ड बता दो, वो संकेत दे दो, बच्चा समझ जाएगा, ठीक है। अब एक और चीज़, जो enactive, iconic and symbolic stages हैं, इसमें जो एज फैक्टर है, ठीक है, वो अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग लिखा होगा, तो उसमें आप प्लीज़ कंफ्यूज मत होइएगा। तो I hope आप लोगों को आज का सेशन समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट हो तो उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। And if you like the video please like, share and subscribe. Thank you.